अकसर लोग क्रेडिट कार्ट तो ले लेते हैं लेकिन कार्ट पर लगने वाले चार्जेस और अन्य महत्विपून जानकारी नहीं होने की वज़ा से उन्हें परिशानी का सामना करना पड़ता है कार्ड लेने से पहले ही आपको इन बातों का पता होना चाहिए क्रेडिट कार्ट पर आपको सालाना कितना चार्ज लगेगा इस बात की जानकारी आपको होना चाहिए बैंकों से अकसर आपको लिमिट बढ़ाने संबंदित मैसेज आते हैं आपके लिमिट जितनी जादा होती है चार्जेस भी उतने ही जादा होते है अगर आपने credit card लिया है और आप उसका इस्तेमाल नहीं करते हैं तो भी आपको वार्षिक चार्ज लगते हैं आपको अपने credit card बिल का भुकतान समय पर करना चाहिए अगर आपने आखरी तारिक पर इसका भुकतान नहीं किया है तो आप पर भारी penalty लग सकती है लेकिन किसी कारणवर्ष अगर बिल जादा हो भी गया हो तो किसी भी हाल में बिल के settlement का विचार ना करें और पूरा भुकतान करें आपको credit card पर auto payment feature का इस्तिमाल सोच समझ कर करना चाहिए अगर आपके खाते में परियाप्त पैसे नहीं है तो आपको आर्थिक नुकसान उठाना पर सकता है credit card आपको bank द्वारा प्रदान की गई सुईदा है इसका इस्तिमाल आपको स्वेम करना चाहिए अपने किसी भी मित्र या परिजन से credit card पासवर्ट शेयर ना करें अगर आपके credit card से कोई फर्जी transaction हुआ है तो तुरंत इसकी जानकारी bank को दे और card को तुरंत ब्लॉक कर दे credit card से खरीदी पर मिलने वाले bumper discount और reward point पर किसी को सहर्ज ही आकरशुत कर लेते हैं ऐसे में कई बार व्यक्ती जरुरत से जादा सामान खरीद लेता है और उसका बिल बहुत बढ़ जाता है अगर आप credit card बिल का भुकतान नहीं कर पा रहे हैं तो कम से कम minimum due का भुकतान तो कर ही दे हाला कि minimum due का भुकतान करने पर भी आपको financial charges का भुकतान करना होगा पर भाब बिल का भुकतान नहीं करने कि अपेक्षा कुछ कम होगा credit card बिल बहुत जादा होने पर आप घबलाए नहीं सहीं से काम ले सही planning के साथ काम करें इससे अगर आप लक्षिन निर्धारित करते हुए सही तरीके से भुकतान करते हैं तो जल्द ही इस समस्या से मुक्ती आप पा लेंगे अगर आपने credit card से कोई महंगी बस्तूख खरीदी है तो तुरंत उसकी EMI करवा ले इसके बाद EMI का भुकतान समय पर करें इससे आपका भुकतान भी हो जाएगा और जादा ब्याज और चार्जिस से मुक्ती भी मिल जाएगी